गाइस आज हम बात करने वाले हैं Amazon Pay Later को Activate करने की। अगर आप लोग अमेजोन को काफ़ी टाइम से यूज़ करते हो तो आपके पास Amazon Pay Later को Activate करने का ऑप्शन आ चुका होगा। तो इस वीडियो में गाइस मैं आप लोगों को विद प्रूफ के साथ बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप लोग Amazon Pay Later को Activate कर सकते हो। सबसे पहले अपना अमेजन एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि आप लोगों को एक इस प्रकार का ऑप्शन मिलने वाला है। ऑप्शन आ रहा है तो then मैं इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करूंगा। इसके बाद आप लोगों के सामने इस प्रकार का ऑप्शन आने वाला है। इंस्टेंट आप लोगों को अप टू साठ हज़ार रुपये तक का क्रेडिट लिमिट मिल सकती है, नो हिडन चार्जेस और इजी एंड फास्ट पेमेंट कर सकते हो एक क्लिक के अंदर। सबसे बढ़िया इसमें ऑप्शन ये है कि आप 60 सेकेंड के अंदर इसके पे लेटर को Activate कर सकते हो। तो चलिए फाइनली हम इसको Activate कर लेते हैं और ये देख लेते हैं कि हमें कितनी लिमिट मिलती है और क्या क्या प्रोसेस होता है इसको Activate करने का। तो सिंपली इस आप लोगों के सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा जहाँ पे साइन अप इन सिक्सटी सेकेंड के लिए बोला जा रहा है, तो आप लोग सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप लोगों के सामने इस प्रकार का ऑप्शन आने वाला है जहाँ पर गाइस टोटल चार स्टेप में आप लोग Amazon Pay Later को Activate कर सकते हो। सबसे पहले गाइस आप लोगों को अपनी बेसिक डिटेल डालनी होती है, यानी कि पैन कार्ड का नंबर, डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद आपको अपनी आइडेंटिटी वेरीफाई करना होता है, उसके बाद इसकी टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना होता है और उसके बाद आपको फाइनली ऑटो रिपेमेंट सेटअप करना होता है। उसके बाद आपका पे लेटर का अकाउंट Activate हो जाता है। तो यहाँ पे जैसे आप लोगों को अपने पैन कार्ड का नंबर एंटर करना होता है, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी होती है। तो चलिए ये दोनों कॉलम मैं फटाफट से फिलअप कर लेता हूँ। आप लोग अपना पैन कार्ड का नंबर एंटर करेंगे और डेट ऑफ बर्थ एंटर करेंगे। उसके बाद एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। तो इसके बाद आप लोगों के सामने इस प्रकार का ऑप्शन आएगा जहाँ पे आपकी पेन डिटेल वेरीफाई करी जाएंगी। तो आपने रिफ्रेश नहीं करना है, यहाँ पे आप लोगों ने थोड़ी देर वेट कर लेना है। जैसे ही आपकी पेन डिटेल वेरीफाई हो जाती है उसके बाद आपके सामने नेक्स्ट ऑप्शन ओपन हो जाएगा, जो कि यहाँ पे गाइस आपको अपने आधार कार्ड को वेरीफाई करना होगा ओटीपी के थ्रू। तो अगर आप लोग Amazon Pay Later को Activate कर रहे हो तो आपके आधार कार्ड से कोई ना कोई मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, क्योंकि आपको अपने आधार कार्ड को ओटीपी के थ्रू यहाँ पे वेरीफाई करना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो कि आधार नंबर मांगा जा रहा है। तो चलिए यहाँ पे हम जो है अपना फटाफट से आधार नंबर एंटर करेंगे। आप लोग जैसे अपना आधार नंबर फिलअप कर देते हो उसके बाद एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, then इस पर आप लोग क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। तो सिंपली आप लोग यहाँ पे अपना आधार ओटीपी एंटर करेंगे, उसके बाद कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, then continue पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद फिर से आप लोगों के सामने इस प्रकार का ऑप्शन आने वाला है जहाँ पे आपकी डिटेल वेरीफाई करी जाएंगी, आपकी क्रेडिट प्रोफाइल चेक करी जाएगी और फाइनली आपके लिए यहाँ पे ऑफर खोजा जाएगा। अगर आप लोग इसके पे लेटर के लिए एलिजिबल होते हो तो आप लोगों के सामने फाइनली इसकी लिमिट यहाँ पे आ जाएगी। तो फाइनली इसके बाद जितने क्रेडिट लिमिट के लिए आप एलिजिबल होते हो आपके सामने ऑप्शन आ जाता है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो कि मुझे 2000 Amazon Pay Later की लिमिट दी गई है। इसके बाद सिर्फ हमें यहाँ पे ऑटो रिपेमेंट सेटअप करना है और उसके बाद काफ़ी आसानी से हम लोग इसके पे लेटर को यूज कर सकते हैं। अब इसके बाद गाइस हमें फाइनली इसको Activate करना होगा। तो यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, चलिए हम इस पर क्लिक करके अपने पे लेटर अकाउंट को फाइनली पूरा सेटअप कर लेते हैं। ठीक है, अब मैंने जैसे ही एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करा उसके बाद ऑटोमेटिक इसने रिडायरेक्ट कर दिया हमें होम स्क्रीन पे, क्योंकि हमारे सामने अभी ऑटो रिपेमेंट सेटअप करने का ऑप्शन रह रहा था। तो अभी हमारा ऑटो रिपेमेंट सेटअप नहीं हुआ, लेकिन उससे पहले इसने हमें जो है होम स्क्रीन पे रिडायरेक्ट कर दिया। लेकिन यहाँ पे देख सकते हो कि हमारी जो क्रेडिट लिमिट है वो यहाँ पे शो कर रही है। तो अभी हम क्या करते हैं कि then credit limit पे क्लिक करेंगे, यानी कि Amazon Pay Later पे क्लिक करेंगे।
उसके बाद गाइस आपके सामने जो है आपके पे लेटर का अकाउंट।
जो कि आप लोगों के सामने इस प्रकार का ऑप्शन आने वाला है। अब यहाँ पे आपकी टोटल क्रेडिट लिमिट वगैरह बता दी जाएगी। अगर आप अपने क्रेडिट लिमिट को यूज़ करके रखते हो तो वो भी यहाँ पे बता दिया जाएगा। प्लस यहाँ पे ड्यू डेट वगैरह सभी चीज़ें बता दी जाएगी। जो कि इसके बाद यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि अगर आप अपना ऑटो रिपेमेंट सेटअप नहीं करते हो तो आप अपने पे लेटर की हंड्रेड परसेंट लिमिट यूज़ नहीं कर सकते हो। जो कि यहाँ पे देख सकते हो बताया जा रहा है कि आप ऑटो रिपेमेंट सेटअप नहीं कर सकते हो तो आप अपने पे लेटर के सिर्फ़ एक हज़ार रुपये ही लिमिट यूज़ कर सकते हो, ठीक है? तो यहाँ पे अपने पे लेटर की हंड्रेड परसेंट लिमिट यूज़ करने के लिए आपको ऑटो रिपेमेंट सेटअप करना होगा, या फिर आप ऑटो रिपेमेंट सेटअप नहीं करना चाहते हो तो सिर्फ़ आप लोग एक हज़ार रुपये ही इसके यूज़ कर सकते हो। जो कि यहाँ पे आप लोगों को रिपेमेंट करने के लिए दो ऑप्शन मिल जाते हैं। एक तो यहाँ पे देख सकते हो मेक रिपेमेंट का ऑप्शन आ रहा है, दूसरा सेट ऑटो रिपेमेंट का ऑप्शन आ रहा है। यानी कि आप ऑटो पे सेटअप नहीं करते हो तो आप मेक रिपेमेंट पे क्लिक करके मैनुअली अपनी रिपेमेंट कर सकते हो, जितना भी अमाउंट आप इसका यूज़ करके रखते हो। या फिर आप इसका ऑटो रिपेमेंट सेटअप कर सकते हो, जिससे कि आप जो भी अमाउंट इसका यूज़ करते हो, वो अमाउंट ऑटोमेटिक आपके बैंक से डेबिट हो जाए इसके ड्यू डेट पे। लेकिन इसका ऑटो रिपेमेंट सेटअप करने से पहले मैं इसके क्रेडिट लिमिट यूज़ करके देखने वाला हूँ, क्या हम इसकी क्रेडिट लिमिट बिना ऑटो रिपेमेंट सेटअप करे यूज़ कर पाते हैं या फिर नहीं कर। तो फाइनली इस मैंने Amazon Pay Later की लिमिट यूज़ कर लिया, जो कि हमने इसका ऑटो रिपेमेंट सेटअप नहीं करा था, जिसके कारण हमें यहाँ पे सिर्फ़ एक हज़ार रुपये का क्रेडिट यूज़ करने का ऑप्शन दिया गया। जैसे हम लोग एक हज़ार रुपये से ज़्यादा अमाउंट की ट्रांजेक्शन करने की कोशिश कर रहे थे तो वहाँ पे बोला जा रहा था, आप सबसे पहले अपना ऑटो रिपेमेंट सेटअप करिए, उसके बाद आप हंड्रेड परसेंट अपने Amazon Pay Later की लिमिट यूज़ कर सकते हो। तो अगर आप लोग Amazon Pay Later पे ऑटो रिपेमेंट सेटअप करके नहीं रखते हो तो आप सिर्फ़ एक हज़ार रुपये का ही क्रेडिट लिमिट यूज़ कर सकते हो, जो कि यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने नौ सौ निन्यानवे रुपये की ट्रांजेक्शन करके देखा। तो बिना ऑटो रिपेमेंट सेटअप करे आप मैक्सिमम एक हज़ार रुपये तक का यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अब इसके बाद हम इसका ऑटो रिपेमेंट भी कंप्लीट कर लेते हैं, जिससे कि हम Amazon Pay Later की हंड्रेड परसेंट लिमिट यूज़ कर पाएँ। उसके लिए गाइस आप लोगों को यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सेट ऑटो रिपेमेंट, ठीक है? तो आपने सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे गाइस आप लोगों के सामने इस प्रकार का ऑप्शन आने वाला है, जो कि यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना बैंक सेलेक्ट करना होगा। इनमें से जो भी आपका बैंक है जिसपे कि आप ई मेन रोड सेटअप करना चाहते हो, वो आप लोग यहाँ पे अपना अकाउंट सेलेक्ट कर लेंगे, यानी कि बैंक सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे बोला जा रहा है रिपेमेंट मोड सेलेक्ट करने के लिए, यानी कि आप डेबिट कार्ड से ऑटो पे सेटअप करना चाहते हो या फिर नेट बैंकिंग से, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपके सामने प्रोसीड का ऑप्शन आ रहा है, तो चलिए हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। अब प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पेटीएम पेमेंट बैंक का नाम बता दिया जाएगा, ठीक है। मोड यहाँ पे जो है नेट बैंकिंग बता दिया जाएगा, यानी कि हम किसके थ्रू ई मैन डोट सेटअप कर रहे हैं। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको जो है अपना अकाउंट नंबर डालना होगा। मैंने यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर एंटर कर लिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे एक वेरीफाई का ऑप्शन आ रहा है, तो आपने सिंपली वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। जैसे आपका अकाउंट नंबर वेरीफाई हो जाता है, उसके बाद यहाँ पे ग्रीन टिक लग के आ जाएगा और इसके बाद यहाँ पे नीचे आपका नाम भी वेरीफाई कर लिया जाएगा। आ रहा तो चलिए हम जो है कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे अपन थोड़ा सा वेट करेंगे, ठीक है। अब ये हमें यहाँ पे नेच वाले फॉर्म पे ले जाएगा, तो यहाँ पे देख सकते हो कि आपके सामने जो है ई सी एस की जो भी नैच आप इनेबल कर रहे हो, ऑटो पे सेटअप कर रहे हो, उसकी सारी डिटेल यहाँ पे आ जाएंगी। आप कितने अमाउंट के लिए इस नैच को साइन अप कर रहे हो, कब से स्टार्ट है, ठीक है, ये वगैरह वगैरह आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन आ रहा है तो देन प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद गैस आप यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे। इसके बाद गैस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे गाइस मेरा मोबाइल नंबर पहले से डला रहा है, जहाँ पे हमें पेटीएम पेमेंट बैंक को नेट बैंकिंग के थ्रू लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पे आप लोग जो है अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, उसके बाद प्रोसीड का ऑप्शन आ रहा है, देन प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। अब प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके इस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी चला जाएगा, तो आपने सिंपली वो ओटीपी यहाँ पे फिलअप कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद सिंपली आपने लॉगिन पे क्लिक कर देना। तो चलिए हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। जिसके बाद गाइस यहाँ पे आप लोगों को अपने पेटीएम का पासकोड एंटर करना होगा। तो आपका जो भी पासकोड है वो एंटर करके सिंपली आप प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। लेना है। इसके बाद गाइस आपका जो ई मैंडेट है, यानी कि जो आप ऑटो पे सेटअप कर रहे हो, वो यहाँ पे उसकी request successfully Paytm payment bank के पास चली जाएगी। यानी कि आप जिस भी बैंक में सेटअप कर रहे हो उस बैंक के पास आपकी जो रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुली चली जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपने थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। इसके बाद प्रोसीड का ऑप्शन आ रहा है, तो आपने सिंपली प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको ये वापस कर देगा Amazon Pay Later के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि हम जो है वापस आ चुके हैं Amazon Pay Later के अकाउंट पे। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा auto repayment setup successfully complete हो चुका है। अब इसके बाद गाइस हम जो है अपने Amazon Pay Later के 100% लिमिट यूज कर सकते हैं, क्योंकि पहले हम सिर्फ इसकी 50% ही लिमिट यूज कर पाते थे, लेकिन ई मैंडेट सेटअप करने के बाद यानी कि ऑटो रिपेमेंट सेटअप करने के बाद Amazon Pay Later की 100% लिमिट हम लोग यूज कर सकते हैं। इसके अलावा कभी आपको अपना रिपेमेंट सेटिंग चेंज करने की जरूरत हो तो यहाँ पे आपको रिपेमेंट सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, आप देन इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप लोगों का बैंक बता दिया जाएगा, किस डेट को आपने ऑटो रिपेमेंट सेटअप करा, किस मेथड से करा, यानी कि किस मोड से करा, वो सभी यहाँ पे बता दिया जाएगा। इसके अलावा आप यहाँ पे अपना अकाउंट चेंज करना चाहते हो, यानी कि दूसरे बैंक में ये ई सी एस सेटअप करना चाहते हो, तो यहाँ पे देख सकते हो अपडेट ऑटो रिपेमेंट का एक ऑप्शन मिलेगा। तो इस पर क्लिक करके आप अपना ऑटो रिपेमेंट सेटअप किसी और बैंक में भी कर सकते हो।